तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे Diploma in English course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर Diploma in English का कोर्स आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट्स होते हैं, आखिर यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, इस कोर्स का Eligibility क्राइटेरिया क्या है, और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि अगर आप इस कोर्स को आप पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो जैसे सारी बातों को मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे Diploma in English course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूंगा। और दोस्तों अगर आपने 10th या 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 10th या 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर Diploma in English का कोर्स आखिर होता क्या है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस कोर्स के माध्यम से आप फंडामेंटल्स ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज के बारे में आप सीखते हो। तो जैसा कि आपको पता है कि इंग्लिश को कई सारे लोग सीखना चाहते हैं, क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं जो विदेशों में जाना चाहते हैं, तो उनके लिए कई मायनों में इंग्लिश काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो अगर आप इंग्लिश पढ़ते हो लिखते हो तो आपके ऊपर एक अच्छा इम्प्रेशन पड़ता है। तो इस कोर्स के माध्यम से Students को बेसिक वोकेबलरी, राइटिंग स्किल्स और रीडिंग स्किल्स और स्पीकिंग स्किल्स के बारे में आपको इस कोर्स के माध्यम से आपको सिखाया जाता है। तो आज के टाइम में कई सारे ऐसे Students हैं जो इस कोर्स को करते हैं। अभी आपसे मैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी यह कोर्स आखिर कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह कोर्स एक वर्ष का कोर्स होता है। अभी आपसे मैं Eligibility के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी आप इस कोर्स को अगर आप करना चाहते हो तो इसके लिए आखिर आपको क्या करना पड़ेगा। तो दोस्तों आपको 12th की क्लास को आपको पास करनी पड़ेगी। 12th की क्लास को पास करने के बाद आपको इस कोर्स में एडमिशन मिल जाएगा। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप ट्रांसलेटर बन सकते हो, आप कंटेंट राइटर बन सकते हो, इसके अलावा आप टूरिस्ट गाइड भी आप बन सकते हो। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी इस कोर्स में आप किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप introduction to the study of English, study in English grammar, teaching and learning of English etcetera subjects आप इस कोर्स के दौरान आप स्टडी करते हो।
और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपसे Diploma in English course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज़ के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।